सुकर पालन के तोरान रोगों का प्रबंधन एक मुख्य चनौती है जैव सुरक्षा सुकरों के स्वास्थ रख रखाओं की आधारिश शिला है आईए हम शुरुवात करते हैं जैव सुरक्षा से जैव सुरक्षा का अर्थ क्या है इसका मतलब क्या है एवं जैव सुरक्षा के विवन्य उपाई क्या है जैव सुरक्षा उन उपाईों का कारान वयन है जो सुकर-फार्म के अंदर एवं बाहर किसी भी विमारी के प्रवेश एवं प्रसार की जोखिन को कम करता है जैव सुरक्षा का मुख्य लक्ष रोगों को फार्म के अंदर तथा एक फार्म से दूसरे फार्म में फैलने से रोकना है जैव सुरक्षा क्यों महदपुडन है जैव सुरक्षा उपायों को पालन करने से पशों को स्वस्त एवं अधिक उत्पादक बनाए जा सकता है जैसा कि आप जानते हैं कि रोग सुकर फार्म की स्थिर्था एवं लाब प्रद्दा पर प्रतिकूल प्रभाब डालते हैं आए हम श्रीमती बविदा की कहानी सुनते हैं जो अपने सुकर फार्म में किसी बीमारी के प्रकोप से बुरी तरह प्रवावित थी इबारारू नतुनकरी गाओरी भरम हनकुली बाग जिशू ए ऑसीन रपतू को रपरा इसी मोय नजानू This is an example of why bio-security measure is important in every pig farm. In this case, the entire stock was affected by African swine fever, which is an emerging highly pathogenic infectious disease of pig. And if robust bio-security measures were taken in his farm, then the entire stock would have been prevented from the spread and introduction of the disease and the financial implications thereafter. फार्म में आने वाले वाहनों के माध्यम से जूतों एवंग कपड़ों से भी रोगानों फार्म में प्रविश कर सकते हैं। मानव जनित मार्ग जैसे की आगन तुकूं, पशू सहायक एवंग पशू चिकत्सकों की द्वारा जिनके संपर्त में कई बीमार सुकर रहा हो। दुशित चारा या फीड एक अन्यर जोखिम कारक हो सकता है क्योंकि अधिकांग्श फार्म में चारा बाहर से ही आता है। किसी नजदीकी फार्म या इलाके में बीमारी का प्रकूप होने से क्योंकि कुछ रोग, हवा एवं पानी से फैलते हैं। चुहें, आवारा कुत्तों, गाय, जंगली सुकर, प्रवासी पक्षी यहां तक के किलनी के माध्यम से भी रोग फार्म में प्रवीश कर सकता है। अब हम रोग को फैलाने की संबंधित जोखिन कारकों के बारे में जान चुके हैं। जैबस सुरक्षा उपायों को लागू कर हम अपने फार्म में बीमारी फैलाने वाले कारकों को कम कर सकते हैं। जैसा कि कहा जाता है, रोग थाम इलाज से बेहतर है। इस संबंध में भारतिय कृष्षी अनुसंधान परिशत का राश्त्रिय सुकर अनुसंधान केंदर ने जैब सुरक्षा दृष्टिकोन विक्सित किया है, जो भारतिय परिस्थतियों के लिए विवहारिक एवं उप्युक्त है. ये अनुसंधान केंदर भारत के असम राज्य की राणी में स्थित है, जो सुकर पालन को बढ़ावा देने में देश का अगरणी शोध संस्थान है. राष्ट्रिय सुकर अनुसंधान केंदर, अपने नवीन अनुसंधान एवं प्रसार गतिविधियों द्वारा, सुकर उत्पादन, स्वास्थ एवं सुकर मास की गुणवट्ता बढ़ा कर, आर्थिक एवं समाजिक रूप से कमजोर वर्गों की बीच, पोशन सुरक्षा, रोजगार स्रीजन एवं गरीबी अन्मूलन को सुनिश्चित करने के लिए निरंतर कार्य कर रहा है. अच्र स्वीक मांप अपिक एवं स्सक्टर है, जुम मत बक्तर क्यूबए टो Kane handlar्ıs, बाप्रावसिनग पाफ्न that of measure which they will prevent the infection, scientist and technical staff of this institution is working to develop different SOP's for the help of our pig farmers, with those SOP's various pig farmers located in different part of our country are benefited. यह उप्षान के सब्छास्टान के वाग्यानिक शुकर पालकों की वार्म इवम घरूंक का नियमित ब्रहन का नियमित ब्रहन। पुंबन करते हैं। राश्त्रिय सुकर अनुसंधान केंद्र ने सुकर से जुड़े सभी हित धारों को जैवे सुरक्षा के महत्वे की बारे में शिक्षित करने में महत्व बूड़न भूमी का निभाई है। संक्स्तान से प्राप्त तक्णिकी सहायता ने सुकरपालों को हाल ही ने हुई महामारी के प्रकोप से उबरने में मदद की है। हमारा उत्तर पूरूर नॉर्थ इस्ट का तमाम स्टेट्स में इसकी वज़े से बहुत सारे गहुरी का मर्त्व हुआ है तो उसमें इस बीमारी का एक सबसे बड़ा मुश्किल काम है कि इसका कोई वैक्सिन टीका अभी तक बना नहीं अब जब तक टीका या वैक्सिन नहीं बनेगा तब तक तो इसकी रोक थाम बहुत मुश्किल काम है अब उस सो बचने का सिर्फ एक उपाय है जिसको हम बोलते हैं बायो सेक्यूरिटी मतलब जो बीमारी का क करने वाला वाइरस है उससे अपने पस्तु से हम कैसे दूर रख सकते हैं तो उसके लिए एक बहुत सारी विदी है जो हमने सोचा कि आपके फार्म पे जाकर ही आपको समझाया जाए यदि अच्छी प्रकार से बायो सेक्रिटी हम मैंटेन रख पाए तो यह आप निश्चित म से आप बचेंगे और जो मुख्य उदेश इससे कुछ आर्थिक संसादन पैदा करने का है वो आपका उदेश से भी पूरा होगा अनुशंसित जैबिस उरक्षा उपाए जैबिस उरक्षा योजना फार्म की स्थिति एवं उसके नक्षे से शुरू होती है सुकर फार्म आदिर्श रूप से एक पथक स्थान पर अवस्थित होना चाहिए ताकि दो फार्म की बीच उचित दूरी की सुविधा हो हलांकि व्यवारिक रूप से हमेशा ऐसा संबब नहीं होता है इसका सबसे अच्छा उपाई भौतिक रूप से बाधाओं को स्थापित करना एवं निर्बाध प्रवेश को प्रतिबंधित करना है जैब सुरक्षित फार्म क्षेत्र को स्वच्च जोन की रूप में रखा जाना चाहिए एवं उसके बाहरी क्षेत्र को जोखिम क्षेत्र के रूप में वर्गिक क्रित किया जा सकता है फार्म की सिमा पर लोही की बाड लगाकर जोखिम क्षेत्र से मुक्ट आवागमन, आवारा कुत्तों, बिल्लियों, गाई बकरियों, जंगली सुकर आदी के प्रवेश को बहुत हद तक नियमित किया जा सकता है ये बाड लगने से लोगों एवं वहनों की अवाजाही पर भी नियंतरन रखा जा सकेगा इससे जोखिम क्षेत्र से जैब सुरक्षत सुकर फार्म में संक्रमन फैलने से रोखा जा सकेगा क्षेत्र को पुन बफर जोन एवं कोर जोन में विवाजित किया जा सकता है प्रवेश की अनुमति होती है। सुक्रों की शेद कोर जोन में होना चाहिए जहां सक्त जैब सुरक्षा हो तथा किसी बाहरी का प्रवेश वर्जित हो। प्रवेश प्रक्रिया। एक फार्म को पूरी तरह से अलग करना व्यवहरिक रूप से असंभब है। फार्म के नियमित संचालन के लिए कर्मियों, सुक्रों एवं वहनों की अवाजाही की अवशक्ता होती है। परंतु प्रत्यक प्रवेश प्रक्रिया को जैब सुरक्षा प्रोटोकॉल का पालन करना चाहिए। सबसे व्यवहरिक तरिका ये कि जैवत सुरक्षा पर स्पष्ट निर्देश मुख्य द्वार से शुरू होना चाहिए। डिस्प्ले बोर्ड इस तरह स्थित होना चाहिए कि बाहर से आने वाले प्रत्यक व्यक्ति का ध्यान अपनी और हक्रिष्ट करें। मुख्य द्वार पर ही नियमित तापमान जाँच एवं हाथों की सफाय की व्यवस्ता होनी चाहिए। आगंतुको एवं फार्म करमचारियों द्वारा पिछले कुछ दिनों में किये गए किसी फार्म के दौरे के बारे में सूचना देनी चाहिए। खास कर किसी सुकर फार्म, बूचर खाना या सुकर के संपर्क के बारे में रिकॉर्ड बनाना बहुत महदवपुर्ण है। अन्यथा फार्म करमचारियों के माध्यम से ही बीमारी फैल सकती है। इसलिए कोई भी व्यक्ति जिसने पिछले तीन दिनों में किसी संक्रमित पशु के संपर्क में रहा हो या रोगानों के संपर्क में आया हो, उनको फार्म में प्रवेश नहीं देना चाहिए। फार्म के अंदर किसी भी प्रकार का खाद्य सामगरी या जयावेक पदार्थों को बाहर से लाने की अनुमती नहीं होनी चाहिए। कोर जोन से ठीक पहले एक चेंज रूम की विवस्था होनी चाहिए, जहां फार्म कर्मचारी अपने काम के दोरान खर से लाए सामान रख सकें एवं अपने कपड़े बदल सकें। फार्म कर्मचारीं को फार्म में प्रवेश से पहले सनान करना चाहिए, कपड़े बदलना चाहिए एवं गमपूट पहलना चाहिए। सुकर शेद में प्रवेश से पहले पैरों को किटानू नाशक दरब में डुबाना एवं हाथ को स्वच करना अनिवारी है। अधिकांग्ष वाहन एवं आगंतुकों को फार्म कार्याले या फार्म घर तक ही सिमत रखना चाहिए। वैसे वाहन जिन्हें फार्म क्षेत्र में सामान की सुपुर्वगी करनी हैं, उन्हें आवशक स्वच्था प्रक्रिया पूरी करने के बाद ही आगे बढ़ने की अनु किटानु शोधन इत्यादी शामिल हैं। यदि वाहन का अप्योग हाल ही में अन्य जानुवरों के परिवहन के लिए किया गया था, तो पशुपिंजरों का पूरी तरह से किटानु शोधन अनिवार्य है। जैब सुरक्षित कोर जोन में आगंतुकों को जाने की अनुमती केवल अति आविशक मामले में ही दी जा सकती है। उन मामलों में जैब सुरक्षा नियमों का कडाई से पालन किया जाना चाहिए। जैसे एप्रन, मास्क, तोपियां एवं गम बूट पहनना। किटानु शोधन के तरिके जैसे पैरों को किटानु नाशक धरब में डुबा है। फाम भ्रमन के दौरान सुकर से दूरी बना कर रखें एवं उन्हें न चुएं। छोटे किसान जो घर के पिछवाडे में सुकर बालते हैं, ये सुनेश्चिट करें कि कोई मेमान सुकर शेद में प्रवेश न करें। एक पारंपरिक ग्रामीन समाज में ये बहुत आम बात है कि लोग अपने पशू को मेहमानों को दिखाते हैं। परंतु यदि किसी आगंतुक के घर में पहले से कोई बीमार पशू है तो उसका संक्रमन आपके पशू में फैल सकता है। ये गंभीर जैव सुरक्षा जोखिम है। ये भी हो सकता है कि आपके फाम का संक्रमन आगंतुक के माध्यम से बाहर फैल जाए। अतर हमेशा ये सला दी जाती है कि मेहमानों का स्वागत घर के अंदर करें परंतु सुकर ग्रिह में उनके प्रवेश को प्रतिबंधित करें। जब सुकरों को दूसरे फाम से अपने यहां ला रहे हूं तो विशेश ध्यान स्रोत से तथा संबब हो तो उचेट टिका करन किये हुए सुकरों को ही खरीदें। किसानों को ये पता होना चाहिए कि भले ही बाहर से आने वाले सुकरों में बीमारी के लक्षन न हो परंतु उनमें रोग के रोगानों मौजूद रह सकते हैं। ये सुकर हमारे फाम की सु कि परवेक्षन में एक अस्थाही आश्रे में रखने की प्रक्रिया को संगरोधन कहते हैं। ये जानवरों से बिमारी के जोखिम को कम करने का सबसे प्रभावी तरीका है। जानवरों का नया जथा लाने से पहले संगरोधन आश्रे की उचित सफाई एवं किटानों शोध संगरोधन करना महद्व पुड़न है। संगरोधन आश्रे में एक साथ सारे नए जानवरों को रखें तथा एक ही साथ सारे जानवरों को हटा दें। आदश रूप से एक संगरोध आश्रे मुख्य फार्म से अथवा कोल जैव सुरक्षा जोन से एक किलोमेटर की दूरी पर स्थित होना चाहिए। संगरोधन की आदर्श अवधी 21 दिनों की होती है। इस अवधी के दोरान स्थानिक रोगों के लिए टिकाकरन, क्रिमी नाशन, हादी रोगों का परिक्षन कर लेना चाहिए। प्रतिस्थापन स्टॉक खरीने का एक विकल्प ये हो सकता है कि हम बन जून्ड नीती का पालन करें जिसमें अपने फार्म से ही अगली पीडी के सुकरों का उत्पादन किया जाता है। क्रित्रिम गर्भधान अच्छी गुनवत्ता के सुकरों का उत्पादन करने का सबसे असान तरीका है। अलाकि ये सुनिश्चित करना जरूरी है कि वीरे का सुरूत रोगमुक्त हो। राश्ट्रिय सुकर अनुसंधान के इंद्र उच्य गुणवत्ता वाले रोगमुक्त सुकरों का वीरे आपुर्ती सुनिश्चित करता है। संक्स्थान ने सुकरों में कृत्रियम गर्भाधान से संबंधित अनुसंधान एवं विकास कार्य पर विशेश जूर दिया है। रोग, चारा एवं पानी से भी फैल सकता है। यदि सावधानी नहीं बरती गई, तो पशुवद, अपशिष्ट, अखाद्य मास को सुकरों को खिलाने से बीमारी फैलने का खत्रा बना रहता है। पकाकर खिलाना एक प्रभावी तरिका है, जिसमें गर्मी से खाद्य पदार्थों में मौझूद, सुक्ष्म जीवों की संख्या को कम किया जाता है। खाद्य पदार्थों की गुणवत्ता में हुई, कोई भी चोक से सुक्रों की स्वास्थे पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। स्वास्थे की निगरानी। Whenever a disease outbreak takes place, the most important area will be early detection. There are several advantages of early detection. If we can detect early, at least the losses due to mortality can be minimized. So how early detection can be done, one sign they will notice whenever a disease occurs, definitely the animal will refuse to eat. Second, in many infectious diseases, what we will observe, there will be mortality. So in such cases, the best option will be the pharmaceutical immediately inform to the local veterinarian, so that he can inform to the concerned authority, so this can immediately be tackled. किसी बीमारी का शिग्र पता लगाना, बीमारी के प्रकूप को कम करने की कूंजी है। फार्म के जानवरों की नियमित निगरानी, रोगों के किसी भी लक्षन के लिए करना चाहिए। जैसे बुखार, भूख कम लगना, दस्त, उल्टी, शरीर की रशा में गिरावट, लगडापन, त्वचा का रंग उड़ जाना, गर्भपात, अचानक मृत्यू, आदी की सुचना, तुरंद फार्म मैनेजर या पश्व चिकत्सक को देनी चाहिए। रोग का शीगर पता लगाने के लिए सुकर पालोकों एवं फाम करमचारियों को रोग के लक्षन से परिचित होना चाहिए। फार्म कर्मचारियों को नियमित प्रशिक्षन देना चाहिए ताकि वो सुक्रों में शिगर रोग का पता लगा सके एवं रिपोर्ट करने में सक्षम हो। संदिद पश्वों के जैविक नमोनों को पश्व चिकित्सिय परामर्श के आधार पर एकत्र किये जा सकते हैं एवं प्रयोग शाला में जाँच के लिए भेजा जा सकता है। किसी भी रोग का त्वरित एवं सठीक पता लगाना रोग के प्रकोप को नियंत्रिट करने की कूंजी है। अगर किसी पश्व की मृत्व हो जाए तो शव परिक्षन के द्वारा मृत्व के कारण का पता लगा जा सकता है। संदिध जैविक नमूनों को अधिक्रित प्रयोग शाला में भेजे जा सकते हैं ताकि रोग का पता लगाया जा सके। राष्ट्रिय सुकर अनुसंधान की इंद्र की पश्यू स्वास्त प्रयोग शाला में एक अध्याधुनिक निदान सविधा उपलब्ध है जिसमें अधिकांग्स स्थानिक सुकर रोगों का परिक्षन नियमित रूप से होता है। परिक्षन के बाद जैविक नमोनों को जैव सुरक्षित तरिकों से निप्टा जाता है ताकि रोगानों इस प्रयोग शाला की पाहर नव फैल सके। रोग आकस्मिताओं के दोरान जैव सुरक्षा उपाए। किसी भी रोग के लक्षन दिखाई देने पर तटकाल फार्म के पशुचिकत्सक को सुचिट करना चाहिए ताकि जल से उनका उपचार किया जा सकी। इसके अतिरिक्त वैसे स्वस्थ जानवर जो प्रभावित जानवर के संपर्ग में रहा हो। उनका सघन निगरानी करना समान रूप से महद्व पुड़ने हैं। रोग आकस्मिताओं के लिए एक मानक संचालन योजना शुरू करने की आविशक्ता है। जिसमें शामिल है संक्रमित जानवरों को अलग रखना। सुकर आश्रय की सफाई, सुकर आश्रय, वरतन एवं परिसर को किटानू रहित करना। संक्रमित जानवरों का अलगाव रोग को नियंतरित करने और उसे अबादी में फैलने से रोपने में मदद करता है। अलगाव शेद अल्न पशों के लिए उप्यों की जाने वाली किसी धी इमारत से अलग होना चाहिए। अलगाव शेद का निर्मान करते समय इस तरह से डिजाइन करें कि निर्वहन, अप्शिष्ट, श्राव, एवं मल को वहीं रखा जाए, अधवा निप्टान किया जाए, ताकि वो अन्य स्वस्थ पशों के संपर्क में न आए। अलगाव शेद की प्रवेश द्वार पर ही किटानू शोधन द्रब, पैर डुबाने की लिए उप्दलब्ध होना चाहिए। इस शेत्र में आगन्तुकों का प्रवेश प्रतिबंधित करें। अलगाव शेद की लिए अलग से समर्पित कपड़े एवं बरतन होने चाहिए। अगर नहीं हो तो हर उपयोग की बाद किटानू शोधन करें। इस शेड के लिए अलग से समर्पित कर्मचारी होने चाहिए. अगर नहीं हो, तो पहले स्वस्त पश्यों की देखाल करें, बाद में अलगाव शेड वाले की. सभी प्रकार के अप्शिष्ट पदार्थों, जैसे बचे वे खादि सामकरी, बिस्तर, आदी को अलग से निप्टाय जाए. एक अलग लोडिंग सुविधा का निर्मान अलगाव शेड के लिए होना चाहिए. अलगाव शेड में संक्रमित सुकरों को कम से कम 21 दिनों तक रखा जाता है. सफाय एवं किटानु शोधन, गंदगी फाम में बीमारी की खटनाओं की पविश्यवानी करती है. इसलिए नियमित सफाय एवं किटानु शोधन, हर फाम में जैविज सुरक्षा की हटक हैं. सफाय के अंतरगत सभी कार्बनिक अपशिष्ट पदार्थों जैसे बिस्तर, मलमूत्र, चारा आधी को हटाना शामिल है. अच्छा, अब हम सफाय कारियों पर अधिक चर्चा करते हैं. सुकर शेड की समान्य सफाय के अलावा दितरजन से भी समय समय पर सफाय करन तो उससे पहले शेड की सफाय दितरजन से करना अनिवारी है. उसी प्रकार किसी बिमारी की घटना एवं शव निपतान की बाद गहन सफाय एवं किटानु शोधन करना चाहिए. सभी सफाय के रसायनों को साफ पानी से दोकर साफ करना चाहिए. तभी किटानु नाशक का प उसकी ताकत साफ की जाने वाली सथों रोग पैदा करने वाले सुक्ष में जिवों की प्रहार हादी पर निर्भर करता है. ब्लीचिंग पाउडर जिसमें 30% क्लोरिन उपलब्ध होता है. उसका उप्योग फर्ष, गटर एवं मार्क को साफ रखने के लिए किया जाता है. खाली बोरे एवं चटाई को ब्लीचिंग पाउडर या चूने से भिगा कर सड़कों एवं फार्म के बाहर की रास्ते पर बिचा जा सकता है. पांच लीटर पानी में आधा किलो चूने को खोल कर चूने का खोल तेयार किया जाता है. इसे सत्वों पर छिड़कर लगा जाता है. चूने की पाउडर को फरश, नालियों एवं जमीन आधी पर छिड़का जा सकता है. दो प्रतिशत सोडियम हाइपोक्लोराइड का उप्योग शेड की प्रवेश एवं विकास विंदू एवं मार्ग में किया जा सकता है. पुतैशियम पर्मेंगनेट या पुतैश का तीन और एक हजार के रेश्यों के अनुकरण में पैरों को डुबाने के लिए, तायरों को डुबाने के लिए एवं उपकरणों को दोने के लिए किया जाता है. पोतैशियम पेरोक्सी मौनो सलफेद जैसे अक्सी कारक युक्ट बिवसाइक किटानू नाशक का भी उपियोग नियमित रूप से पशू शेड के अंदर किया जा सकता है पानी में 2-5 प्रतिशद फिनॉल के खोट का उपियोग धातों के वस्तूओं एवं परिसर के किटानू शोधन के लिए किया जाता है ये वहन एवं पिंजरों के लिए भी प्रभावी है शव निप्तान शव का निसकारण वग्यानिक तरिके से किया जाना चाहिए जिससे रोगानू फैल न सके शव निप्तान की वधी से मिट्टी, हवा एवं पानी का प्रदूश्यन नहीं होना चाहिए अगर शव को दफनाय जा रहा है तो परियाप्त गहराई का गड़ा होना चाहिए जिसमें शव को दफनानी से पहले चूने की मोटी परत देनी चाहिए जानवरों के खाल एवं अन्य भाग जो संक्रामक रोगों या विशाक्त पदार्थों की शिकार हो गये हैं उनका भी सुरक्षित तरीके से निप्टारा करना चाहिए भस्मिकरन शव निप्टान का एक अन्य तरीका है जिसमें उच्चत आपमान पर शव को जलाकर अकारवनिक राख में बदल दिया जाता है शौके साथ दुशित सामगरी को भस्म कर रोगचनक एजंट को बे असर किया जाता है टिका करन टिका करन सुक्रों को संक्रमन से बचाय रखने के लिए प्रति रक्षा प्रक्रिया को उत्ते जिट करता है प्रत्यक फार्म को एक मानक टिका करन नियम को अपनाना चाहिए एवं उसका सक्ती से पालन करना चाहिए टिके की समाप्ती तिथी से पहले एवं कोल चेन सुनिश्चित करते हुए टिका करन करना चाहिए बेहतर परिणाम के लिए टिका करन से पहले सुकरों को क्रिमी मुक्ट करें टिके का बुस्तर दोज भी समय से लगवाना सुनिश्चिट करें भारत में क्लासिकल सुकर बुखार, खुर पका मुँपका रोग एवं पॉर्सिन सिरको वाइरस जैसे बिमारियों के लिए टिका करन करना चाहिए क्लासिकल सुकर बुखार, अर्थात CSF के खलाफ टिका करन दूद छुड़ाने के बाद करना चाहिए एवं इसका बुस्तर खुराग एक महिने बाद तथा हर चै महिने पर टिका करन दोराना चाहिए। खुरहा एवं मुह पका अर्थात FMD का टिका तीन सफ़ता के बच्चे को देनी चाहिए। एवं बुस्तर खुराक एक महिने बाद तथा हर छे महिने में टीके को दोराना चाहिए। इसी तरह सरकोवाइरस का टीका भी तीन सफता में किया जाता है तथा हर छे महिने में टीके को दोराय जाता है। जैसा कि पहले भी कहा गया है कि नए खरीदे गए सुक्रों को संगरोध शेड अर्थाक क्वारंटीन के समय ही टिका करन कर देना चाहिए. फाम चाहे बड़ा हु या छोटा जैव सुरक्षा अत्यंत महदवपोडने हैं छोटे सुकरपालक जो घर के पिछवाड़े में सुकरपालन करते हैं कुछ महदवपोडने बातों को याद रखें एवं इसका प्रयोग कर अपने सुकरों को सुरक्षित करें. मुक्ट अवाजाही को रोपने के लिए सुकर शेड की चारों और एक मजबूत बाढ़ स्थापित करें. आगनतुकों को सुकर शेड की तरफ न ले जाएं. घर पर उनका स्वागत करें. शेड को नियमित रूप से साफ करें एवं स्वच्था बनाए रखें. सुकर क्षेत्र में प्रवेश द्वार पर किटारों नाशक, फुट बाट, अर्थात, पैर को डुबानी की विवस्था करें. फीड या चारी की गुणवत्ता पर ध्यान रखें. मास अविशेश को खिलाने से पहले पकाएं. समय पर टिका करन एवं क्रिमी नाशक करें. न कुचित नपदान करें. रोक के लक्षनों से अवगत रहें. एवं तुरंत पशुचिकत्सक से संपर्ख करें. जैव सुरक्षा एक कभी ना खत्म होने वाली प्रक्रिया है. जैव सुरक्षा की सफलता मौजूम प्रनाली की खामियों की पैचान कर, उसमें सुधार के निर कालों की मदद करने की प्रयास में प्रतिबद है. केंद्र में प्रठ्याद वेगानिकों एवं तक्निश्यनों का एक समर्पित कार्यबल है. हम किसानों की साथ मिलकर उनकी बेहतर भविश्य के लिए प्रयास रत है. झालों की बेहतर भविश्य के लिए प्रयास रत है.